नमस्कार, Capital TV का खास शो Maharashtra फाइल्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Maharashtra में सियासी घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा। एक तरफ Uddhav Thackeray ना घर के रहे ना घाट के, तो वहीं दूसरी तरफ शरद पवार की भी मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। खबर है कि शरद पवार को लेकर congress दो फाड़ में बढ़ गई है। एक खेमा शरद पवार के साथ है तो दूसरा शरद पवार से नाराज है। शरद पवार पर कई आरोप लगाए जा रहे हैं। क्या है ये पूरा मामला? क्यों congress शरद पवार को लेकर दो गुट में बढ़ता नजर आ रहा है? इसी पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
congress क्यों दो फाड़ में शरद पवार को लेकर बढ़ गई है?
देखिए, शरद पवार की एक कॉन्स्पिरेसी पुरानी रही है कि किसी तरीके से वहां पर congress को कमजोर किया जाए। जब महाविकास अघाड़ी की सरकार बनी थी उस समय भी congress के कई नेताओं ने आरोप लगाया था कि शरद पवार congress को धीरे धीरे निगल रहे हैं। एक बार तो Sonia Gandhi को जो चिट्ठी लिखी गई थी, ये नाना पटोले साहब ने ही लिखा था, उसमें उन्होंने पूरे डिटेल दिए थे पिछले चुनावों का रिकॉर्ड बताते हुए कि किस तरीके से जब से शरद पवार की पार्टी के साथ congress का गठबंधन हुआ है, धीरे धीरे congress कमजोर होती चली गई है। पिछले चुनाव का भी जिक्र करते हुए उन्होंने कहा था, पहले congress Maharashtra में बड़े भाई की भूमिका में होती थी, इसलिए जो भी गठबंधन की सरकारें बनी उसमें congress का सीएम और ncp का डिप्टी सीएम होता था। जबकि दूसरे तरफ अब जो स्थितियां बदल रही है उसमें पिछले विधानसभा चुनाव में शरद पवार की पार्टी ने congress को बीट कर दिया, यानी ncp की सीटें ज्यादा है और congress की सीटें कम है। ये उसी तरह का उदाहरण दिया गया था जैसे भारतीय जनता पार्टी और shivsena के बारे में दिया जाता है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के बारे में इस बात का जिक्र किया गया था कि पूरे देश में एक ऐसे लहर के कारण भारतीय जनता पार्टी Maharashtra में भी आगे बढ़ी है जो मोदी का लहर कहा जा सकता है। 2014 के बाद जिस तरीके से एक तूफान आया, पूरे देश की राजनीति में एक बदलाव आया, उसी तरीके से Maharashtra की राजनीति में बदलाव भारतीय जनता पार्टी को लेकर आया था और ये जीत जो है मोदी की जीत मानी जा सकती है। लेकिन Maharashtra में congress और ncp के बीच जो भी सीटों का बंटवारा को लेकर हो या फिर पॉलिटिक्स को लेकर हो, जो वोट बेस, बेस वोट है उसको लेकर हो, हमेशा शरद पवार congress को धीरे-धीरे खाते जा रहे हैं, कमजोर करते जा रहे हैं और उनकी पूरी प्लानिंग है कि अगली बार अगर कभी भी सरकार बने तो सीएम शरद पवार की पार्टी का हो और congress को डिप्टी सीएम का पोस्ट स्वीकार करना पड़ेगा।
जी।
अब ये भी विवाद जो है फिर से बढ़ के सामने आ गया है, खुलकर सामने आ गए हैं और congress में नेतृत्व की समस्या हो गई है।
जी।
इस बीच शरद पवार ने भारतीय जनता पार्टी के साथ जो गठबंधन का, गठजोड़ का आरोप कांग्रेस वाले लगा रहे हैं, उसके पीछे की वजह भारतीय जनता पार्टी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी एक संकेत है। उनके कहने का मतलब है कि शरद पवार अपनी राजनीति के लिए किसी हद तक जा सकते हैं। इसलिए नाना पटोले ने कहा कि शरद पवार ने आखिरकार अंधेरी ईस्ट विधानसभा उपचुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी को यह सलाह किस आधार पर दी? अगर वो भारतीय जनता पार्टी को यह सलाह नहीं दिए होते तो हो सकता है विड्रॉ नहीं किया जाता, क्योंकि उन्होंने जिन परंपराओं की बात की, कल्चर की बात की, उन्होंने एक विक्टिम कार्ड खेला कि रमेश लटके का मौत हो गई है, निधन हो गया है और उनकी वाइफ है जो चुनाव लड़ रही है, तो ऐसे में एक तरीके से सहानुभूति होनी चाहिए और पूरे राजनीतिक तंत्र को इसके पीछे खड़ा होना चाहिए, जो Maharashtra की संस्कृति रही है, सियासत की संस्कृति रही है। तो इस आधार पर राज ठाकरे ने भी सपोर्ट किया इस बात को। राज ठाकरे के बाद शरद पवार ने कहा, तो फिर भारतीय जनता पार्टी ने विड्रॉ कर लिया। लेकिन कांग्रेस जो Uddhav Thackeray और ncp के साथ है, अभी भी महाविकास अघाड़ी गठबंधन तो है ही, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि आगे विधानसभा चुनाव भी ये लोग साथ में लड़ेंगे। अब ऐसे में कांग्रेस का एक बड़ा नेता ये बात बोलता है कि शरद पवार जो ये पूरी कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं वो भारतीय जनता पार्टी से मिलके कर रहे हैं, ये कांग्रेस के खिलाफ काम कर रहे हैं। उन्होंने ही पहले आरोप लगाया था कि पिछले तीन चार जगह पर जो जिला परिषद का चुनाव हुआ, वो जिला परिषद के चुनाव में शरद पवार ने कांग्रेस के उम्मीदवार को हराने के लिए दूसरों का समर्थन लिया। उस समय भी भारतीय जनता पार्टी के बारे में कहा गया था। लेकिन बेसिक सवाल यह है कि कांग्रेस के अंदर इस बात को लेकर हमेशा से चर्चा रही है कि शरद पवार के साथ गठबंधन किया जाए या नहीं, और इस बीच ये अब खुलकर सामने आने लगे हैं और उन लोगों का मानना है कि शरद पवार को कांग्रेस से दूर किया जाए। जब तक शरद पवार से कांग्रेस अलग नहीं होगी, कांग्रेस वहां पर मजबूत नहीं हो सकती है। जबकि दूसरे तरफ जो rahul Gandhi का Bharat Jodo yatra है, उसके लिए पूरा प्रतिनिधिमंडल जा रहा है शरद पवार से मुलाकात करने के लिए कि आप मेरी यात्रा में आइए।
न्योता स्वीकार भी कर लेते हैं।
नेता स्वीकार कर लेते हैं, क्योंकि शरद पवार को पता है कि Maharashtra में rahul Gandhi और शरद पवार दोनों साथ में पदयात्रा करेंगे। ये पदयात्रा जो Bharat Jodo yatra का नाम दिया गया है, ये rahul Gandhi का होगा। लेकिन जैसे ही शरद पवार की उसमें एंट्री होगी, उसके बाद rahul Gandhi पीछे छूट जाएंगे, शरद पवार आगे हो जाएंगे।
बिल्कुल।
वो इस पूरे मौके का फायदा उठाने के चक्कर में है कि Bharat Jodo yatra से वो भी जुड़ जाए और congress पार्टी की इस यात्रा को Maharashtra में ncp की यात्रा बना दे।
जी।
अब ncp का बेस मजबूत करने के लिए, क्योंकि विचारधारा भी congress और ncp की लगभग एक ही है, दोनों शरद पवार भी कांग्रेसी ही रहे हैं, congress छोड़कर उन्होंने अपनी पार्टी बनाई थी और उसके बाद दो साल, एक साल के अंदर ही जब विधानसभा चुनाव हुआ तो दोनों को सरकार बनाने की जरूरत पड़ी, तो शरद पवार ने तुरंत ही congress का लपक लिया, साथ में गठबंधन बना के सरकार बनाए।
बिल्कुल।
तो ऐसे में congress के कुछ नेताओं को बार-बार ये लगता है कि शरद पवार congress को खोखला करने वाले हैं और वो दिन अब ज़्यादा दूर नहीं है जब धीरे-धीरे congress शरद पवार के साथ गठबंधन करने के बावजूद उनसे आधी सीटें भी congress को मिल जाए तो बड़ी बात होगी।
जी, जी।
ये पिछले दिनों एमएलसी का जब चुनाव हुआ तो उसमें भी शरद पवार ने वही गेम किया।
जी।
congress के दो कैंडिडेट खड़े थे, एक कैंडिडेट तो congress जिता सकती थी, दूसरे के लिए पवार को और Uddhav Thackeray की सहायता की जरूरत थी, लेकिन पवार ने पूरा गेम कर दिया दूसरे कैंडिडेट के लिए।
जी, जी।
इन्होंने दूसरे वरीयता के जो वोट थे और शरद पवार के पास जो अतिरिक्त वोट थे वो सब डाइवर्ट करवा दिया ताकि congress का एक और उम्मीदवार जीत ही न पाए।
जी।
तो ये सारी चीजें congress के कुछ नेताओं को पता है और कुछ नेता जो हैं वो इसलिए विरोध नहीं कर पाते हैं क्योंकि वो भविष्य का ऑप्शन देखते हैं।
जी। लेकिन कुछ लोग विरोध कर रहे हैं, बयान भी दे रहे हैं शरद पवार के खिलाफ, तो क्या ये जो महाविकास अघाड़ी है उसमें फूट शुरू हो गया है?
बिल्कुल, ये तो फूट के निशानी है। लोगों को पता चल रहा है कि ये महाविकास अघाड़ी सिर्फ अवसरवादी गठबंधन है, ये अवसर की राजनीति करने वाले हैं और यहाँ पर शरद पवार बीच में बैठे हुए हैं जो congress और उद्धव दोनों को अपनी उंगलियों पर नचा रहे हैं।
जी। जी।
और जो congress के नेता इसके विरोध में हैं, मतलब साफ है कि वो शरद पवार से नाराज हैं और वो सही मायने में congress की बात कर रहे हैं।
जी।
जो लोग शरद पवार के साथ नजर आते हैं, अघाड़ी को बनाए रखना चाहते हैं, वो मान कर चलना चाहिए कि वो congress के साथ नहीं है, बल्कि वो सोच रहे हैं कि जब भी मौका मिले वो शरद पवार की पार्टी में चले जाएंगे, शरद पवार का साथ ले लेंगे। वो एक पवार को विकल्प के तौर पर देख रहे हैं कि जब तक congress थोड़ी बहुत मजबूत स्थिति में है तब तक बने रहो और उसके बाद जब मौका मिले तो फिर पवार के साथ चले जाओ।
जी। जी।
जैसे Uddhav Thackeray की पार्टी की बात होती है तो संजय राउत का जिक्र आता है और ये बार-बार जिक्र आता रहा कि जैसे ही Uddhav Thackeray अपने सबसे कमजोर दौर में आएंगे, सबसे पहला व्यक्ति जो होगा वो संजय राउत होगा जो साथ छोड़ दे।
जी, जी। बिल्कुल।
अभी की स्थिति अलग है। Uddhav Thackeray की shivsena दो गुटों में विभाजित हो गई, eknath shinde दूसरे तरफ चले गए, 40 विधायक चले गए, सांसद चले गए, लेकिन संजय राउत उनके साथ क्यों जाएं, क्या फायदा होगा? अभी वो ये देख रहे हैं कि उनके साथ वो उनकी राज्यसभा की सीट है, अभी अभी राज्यसभा के लिए रीनॉमिनेट हुए। अब ऐसे में जब 6 साल तक के लिए राज्यसभा मिला हुआ है तो फिर दूसरे जगह जाने की क्या जरूरत है, और इसलिए वो अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं। लेकिन वो माना जा रहा है कि शरद पवार के एजेंट के तौर पर Uddhav Thackeray के साथ बैठे हुए हैं। और इसी तरह congress में भी है, तो congress पूरी तरह से दो गुटों में बट गई है और कभी भी विस्फोटक स्थिति हो सकती है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो अंधेरी पूर्व विधानसभा उपचुनाव से BJP के अपनी उम्मीदवारी वापस लेने को congress नेता नाना पटोले अप्रत्याशित बता रहे हैं। उनका आरोप है कि शरद पवार का BJP को सलाह देना एक समझौता है। congress इसे बीसीसीआई से कनेक्शन मानकर चल रही है। तो वहीं दूसरी तरफ congress का एक प्रतिनिधिमंडल शरद पवार से मुलाकात करने उनके घर पर पहुंचा, क्योंकि congress की Bharat Jodo yatra अगले महीने Maharashtra में प्रवेश करने जा रही है, जिसका न्योता शरद पवार को दिया गया है। अब देखना होगा शरद पवार को लेकर congress नेताओं की तरफ से कैसी प्रतिक्रिया सामने आती है। आज के हमारे शो में इतना ही। कल एक बार फिर से Maharashtra से जुड़ी बड़ी खबर के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।